दूर्देशन समाचार मां आपनू स्वागा छे जोई अत्यार सुदिना समाचार महेदियने प्रसारण मंत्री वेंकया नाइडुये मिडिया जगतने सत्यानी नजीकने संसनाटी थी दूर रहवा साला आपी छे नविदिली खाते इंडियन इंस्टिटूट अफ मास कम्यूनिकेशन ना ओगणपचास मा दिख्षान समारम मा बोलता तेमने उमेर्यु हतूं कि हेडलाइन्स नी गमेते भोगे खोज करवानी वृत्ती वत्ती जाये छे तेरे सच्चाईनो जाने भोग लेवाई जतो होई त सदने धारा सभानी धांदल धमालने चमकावता समाचार माध्यमों खरेखर्तों पायाना प्रश्णों नी छनावट करवा जेवो मूल धर्म भूली जेता होई छे प्रसार भार्ती ना वड़ा ए सूर्य प्रकाश आ प्रसंगे हाजर रहा हाता गुजरात भाजपना युवा मोर्चा नी महत्वनी बैठक गांधी नगर नजी कावेला प्रदेश कारिया लए यो जाई गई जेमा मुख्यमंत्री विजैभाई रूपानी हाजर रहा हाता प्रधान मंत्री मोधी नी आगामी मुलाकात तेमना जन्म दिवस निमेत्ते होवा थी आ यादगार प्रसंग एतियासिक पन बनी रहे तेवुँ आयोजन हाथ धर्वा माटे युवा मोर्चा ने मुख्यमंत्रीय मार्ग दशन आपियों हतो प्रधान मंत्री नी नरेंद्र मोधी एप एकच दिवसे पांच लाख स्मार्टफोन मा डाउनलोड करी गुजरात वधू एक विक्रम नोंधावे तेमाटे युवा मोर्चा प्रमुक प्रदिपसी वागे लाए जहमत भर्यू आयोजन शरू करी दिदूँ छे नवसारी तथा लिंखेडा खाते योजानार प्रधान मंत्री ना कारेकरम नी विगतवार चर्चा आब एठक मा थाई हती गंधिनगर खाते पस्चीम रेल्वे ना जनरल मैनेजर सहितना उच्च धिकारियों साथे मुख्यमंत्री विजय भाई रूपाने नी मुलाकात योजाई गई जेमा पेंडिंग पडेला रेल्वे प्रोजेक्स ने समय सर पूरा करवा माटे राज्य सरकार ना साथ सहकार नी क्या आने किटली जरूर से तेना अंगे चर्चा थाई हती गुजरात ना आनेक रेल्वे स्टेशन नी खिलावनी विश्वस्तर नी सुविधाव साथे थनार होवा थी घणास थने स्थानिक वहिवटी तंत्राना सहकारनी रेल्वे ने जरूर होवा थी संकलन माट्या बैठक मा भार मुक्वामा अवे हतो आजे अनंत चतुर्दशी ना दिवसे दस दिवस सुथी चालेला गणेश महोचसवनू समापन थे रहुशे विग्नाहर्ता भगवांचरी गणेशना पूजन अर्चन बाद गणेश चतुर्थी थी घरोंने पंडालों मा स्थापीत करायली बापानी मूर्तियोंनू आजे मूर्थ अनुसार विसर्जन करायी रहुशे अमदावाद मिनिसिपल कॉर्पोरेशन द्वारा साबरमती नदीना किनारे 22 जिटला कुन बनावामा आवे छे के जैना थकी भक्तो सरल ताथी विसर्जन करी शके मूटी मूर्तियोंना विसर्जन माटे पन अलाई दी वेवस्ता कॉर्पोरेशन द्वारा गोठवामा आवी छे आजे वहली सवार्थीज पोलिसना चुस्त बंदोबस्त वच्चे अमदावास सहीत गुजरात भरमा पन गणपती बापा मूरिया अगले बरस्तु जल्दी आजेवा नाद साथे आजे भक्तो बापाने भाव भीनी विदाया पी रहा छे आजे भारतमां इंजिनियरिंग क्षित्र ना पितामः गणाता सर M. विश्वेस्वराईया नी याद मां एंजिनियरिंग दिवस्त नी उजवणी था रही से जना अनुसंधान मा अमदावाद मा एलडी एंजिनियरिंग कॉलेज घाते एंजिनियरिंग दिवस विशेश कारेकरम नु आयोजन करवा मा आवियोतु एसोसेशन ओफ कंसल्टिंग सिविल एंजिनियर अमदावाद सेंटर द्वारा आयोजीत आउजयोणी मा चेर्मेन गिरिश सिंगाई सहीत मुटा भागना माहनु भावा उपस्तित रहा हता आजना दिवस ने अनुरूप एक विशेश प्रदशन पन खुल्लू मुखवा मा आवियोतु जेमा बिल्डिंग माटिरियल तेमज एंजिनियरिंग नी विविद कलाना नमुना मुखवा मा आवियाता विजलीनी करकसर ने सर्वाडे पईसानी बचत करावता LED बल्ब नू विज ग्रहकों ने वितरन करवानू हवे संस्तागत दोरने शरू थे हूँशे दुर्दशन केंद्रमा फरज वजावता करमचारियों ने LED बल्ब नू वितरन ओफिस मा करवा माटे खास केंप नू आयोजन कराई होतो परिणा में पावर कंपनी पासे बल्ब लेवा जवानी आरस करता लोकों ने सामे थी बल्ब मणी गाया था ग्रहकोंने सामे चाली ने बल्ब पहुचाडी उजाला योजनाने सफ़ड बनावानो आनुशको सफ़ड थाए तो गुजरात LED बल्ब नी सर्वादिक संख्यानों वितरन करना राज्ये बन शे तेमा कोई शंका न थी कोलेज मा विद्यार्थियोंनी वक्तुर्थ्वा ने विचार शक्ति खिले तेमाटे हैम चंद्राचारे उत्तर गुजरात युनिवर्सिटी मा छेला 25 वर्ष्ती बुधवार यूंचाले से जहमा दर बुध्यार्थियों जुदा-जुदा विशोय उपर चरचा करेशे जए नपरिणामे विद्यार्थियों जहेर मा बुल्वानों आत्म विश्वास वते शे अनुब बक्तुर्थ्वा शेली विकास पामे शे आ बुध्वार्या अंतर्गत युनिवर्सिटी ना उपकुलपती दिपुभाद देवडानी उपस्तितीमा तणावने ओछो करवा आंगे एक चर्चानू आयोजन धयुमतु। जेमा ब्रह्मा कुमारी संस्थानी महिला ओपन जोडाई हती। दर बुध्वार्या प्रकानी चर्चा सभामा पचास्थी साइट विद्यार्थियो नियमीत पने सह भागी थता होईचे। दुर्दशन आजे त्यनो 57 मों स्थापना दिवस उजवी रहुँछे। पंदर सप्टेंबर 19118 मा दिल्ली मा दुर्दशन निस्थापना सेक्षनिक विकास संबंधी नितियोंने वेगापवा प्रायोगिक धोरने करवा मावी हती। इnaugurated by the President of India, Dr. Rajendra Prasad. In the beginning television transmission was limited to half an hour twice a week with the program content reflecting developmental priorities of the nation and essentially comprised educational material striving to inculcate better civic sense among viewers. The viewership was confined to members of 20 teleclubs started by the government of Delhi. From the classroom to the community at large was the logical next step. Television was visualized as a tool for accelerating development. This was the genesis of Krishi Darshan. The country was poised on the threshold of the Green Revolution. And television played a significant role as its harbinger. तुआ साथेजा समाचार बुलेटी नहीं समाप्त करिये शिये. नमस्कार.